Hey everyone, welcome to this channel. My name is Preeti and मैं लाती हूँ इस चैनल पे कुकिंग रेसिपी से रिलेटेड वीडियो। सो गाइस, आज की रेसिपी हमारी थोड़ी यूनिक और थोड़ी डिफरेंट होने वाली है, क्योंकि आज जो सब्ज़ी हम बनाने वाले हैं वो है पंपकिन के स्किन की, यानी कद्दू के छिलके की। क्यों है ना सुनने में weird? So don't worry guys, ये रेसिपी सुनने में जितना ही वियर्ड है, खाने में उतना ही टेस्टी है। और हाँ गाइस, अगर ये आप वीडियो देख रहे हो, रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना एंड मेरे इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना ताकि बाकी लोग भी इस यूनिक से रेसिपी को ट्राई कर पाएँ। So without taking your more time, let's begin our video. So इसको बनाने के लिए हमें एक कढ़ाई गर्म करना, उसमें चार बड़े चम्मच ऑयल डालने हैं एंड ऑयल को गर्म होने देना है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, हमें डालने हैं कुछ कटे हुए लहसुन, थोड़ी सी ग्रीन चिलीज़, उसके बाद हाफ टेबल स्पून मेथी और जीरा, और इन सारी चीज़ों को डालकर हमें हल्का सा सौटे कर लेना है। सो, इसके बाद अब हम डालेंगे इसमें प्याज। हमें प्याज की क्वांटिटी इसमें थोड़ी ज़्यादा रखनी है। सो, जैसे हम प्याज ऐड करेंगे उसके बाद हम उसमें, अगर आपके पास मटर है तो आप उसमें मटर ऐड कर दें और इन सारी चीज़ों को मिलाकर अच्छी तरह से कुक करें। सो, अब हम डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, और सॉल्ट डालने के बाद हम इन सारी चीज़ों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सो गाइस, जैसे हमारा अनियन और जो हरा मटर है वो हल्का सा कुक हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे अपने कद्दू के छिलके के। हमें ध्यान रखना है कि जो हमारा कद्दू होगा वो फ्रेश होना चाहिए और हमें थोड़ा छिलका जो है वो कद्दू से मोटा उतारना है। सो, इसके बाद कद्दू के छिलकों को डालने के बाद हम इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए और अच्छे सो एक मिनट बाद हम इस ढक्कन को हटाएंगे और इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे और फिर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, और इसको इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे स्पैचुला की हेल्प से। फिर इसके बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे एक से दो मिनट तक। एंड फिर दो मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे और इसे फिर चला लेंगे और फिर थोड़ा सा ढक देंगे। सो बेसिकली ये दस मिनट में कुक हो जाता है हाई फ्लेम पर। इसके बाद अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो कद्दू के छिलके की सब्जी है वो रेडी है। अब मैं इसे चेक करूँगी कि ये अच्छी तरह से कुक हो गया है कि नहीं। सो, अभी आप देख सकते हैं कि ईज़िली हैंड से ब्रेक हो जा रहा है। सो फाइनली इसका मतलब है कि ये रेडी है। सो, अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे एंड now our unique सा पंपकिन के छिलके की सब्ज़ी तैयार है। सो, आप इसे राइस दाल के साथ सर्व कर सकते हैं, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी है।
लास्ट में हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता और उसके बाद इसे थोड़ी देर के लिए हम ढक देंगे।
एंड अब आप देख सकते हैं कि हमारी जो सब्ज़ी है वो तैयार है। सो गाइस अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इस वीडियो को लाइक कर देना।